तुनाओ नजदीक आते ही एक बार पर से अयोध्या में राम मंदर को लेकर मामला गर्माना शुरू हो गया है इसी के चलते लखीमपुर खीरी में एक नीजी कारकरम में आई बीजेपी नेता सादवी प्राची ने मीरिया से बात करते हुए कहा कि आयोध्या में राम मंदर बनेगा और धरन संससे मंदर निरमाल का रास्ता कुलेगा जनेब भारी ब्रहमल को मंदर पर अपना रुख साप करना चाहिए उन्होंने कहा कि कोट मंदर पर फैसला दे नहीं तो सरकार अध्यादेश लाकर मंदर का निरमाल करा है प्राची ने कहा कि अगर कोट के माध्यम से मंदर नहीं बना तो जैसे मंदर तोड कर बाबर ने मज़िस बनाई थी उसी तहें से हम भी राम मंदर का निर्माण करेंगे प्राची ने राहुल नांधी परतंज करते हुए कहा कि राहुल नौतंग की कर रहे हैं वो एक नकली जने भारी ब्राममण हैं उसको अपना गौतर तक नहीं पता हमने कहा राम मंदिर तो बनेगा कोट काम सम्मान करते हैं या तो कोट जल्दी से जल्दी फैसला दे या सरकार अध्यादेश ले करके कानून बना करके सोमनात के तर्ज पर मंदिर का निर्मान कराए नहीं तो फिर जैसे अयुद्या के अंदर राम मंदिर को तोड़ करके बाबर ने धाचा बनाया था उसी तर्ज पर तोड़ वैसे ही हम राम मंदिर बना करके रहेंगे आता 6 दिसंबर को अब तो केवल और केवल मंदिर को बव्यता देंगे